नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। दरभंगा एयरपोर्ट पर छप्पर फाड़ यात्री जो है वो आ रहे हैं और लगातार दरभंगा एयरपोर्ट जो है वो व्यस्त एयरपोर्ट के रूप में उभर रहा है। दरभंगा एयरपोर्ट पर अगर पंद्रह दिनों की बात करें तो सोलह हज़ार यात्रियों ने इसका लाभ उठाया है और आपको पूरी रिपोर्ट देखेगा क्योंकि इससे पता चलेगा कि दरभंगा एयरपोर्ट पर लगातार यात्रियों की संख्या बढ़ रही है। सात सौ यात्री जो है वो आज भी अप एंड डाउन हुआ है, यानी करीबन तेरह चौदह सौ यात्री जो हैं वो आए हैं और पर डे हज़ार से बारह हज़ार से बारह सौ, तेरह सौ यात्री लगातार आ रहे हैं यहाँ पर। और इस तरीके से दरभंगा एयरपोर्ट जो है वो बिजिएस्ट एयरपोर्ट बनता जा रहा है। इसी को ध्यान में रख करके पूरा खाका केंद्र सरकार ने तैयार किया है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने तैयार किया है कि अब यहाँ पर एक बड़ा टर्मिनल बनाया जाएगा। तो आपको सबसे पहले बता देते हैं रिपोर्ट कार्ड एक फरवरी से चौदह फरवरी के बीच की बात करें तो दरभंगा में टोटल 102 फ्लाइट आई है, जिसमें 8,900 अराइविंग और 8,090 और 8,033 डिपार्चर, यानी टोटल 16,123 यात्रियों ने यहाँ से सफ़र किया है पिछले 15 दिनों में। और ये आंकड़ा बताने के लिए काफ़ी है कि दरभंगा एयरपोर्ट में कितनी क्षमता है, कितनी ताकत है और इसे कैसे राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट के रूप में विकसित किया जा सकता है। और इसी को ध्यान में रख करके अब पूरी तैयारी की जा रही है। और आपको बता दें एक और खुशखबरी है कि दरभंगा एयरपोर्ट पर एप्रोन बनाने का काम तैयार हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। तो अब एक साथ यहाँ पर तीन विमानों की आवाजाही हो सकेगी। दो विमानों को एप्रोन के अंदर रखा जा सकेगा, एक विमान मूवमेंट में होगा, तो यानी तीन विमान का संभव होगा परिचालन एक समय में। और आपको बता दें कि ये कल यानी मंगलवार से ही विमानों को एलोकेट किया जाएगा इस एप्रोन के अंदर, ऐसी संभावना जताई जा रही है। और इसके आ जाने से इंडिगो और बाकी एयरलाइंस कंपनियां भी आ सकेंगी। तो अब विमानों को रनवे से एप्रोन ले जाकर वहाँ पर फ्यूलिंग का काम होगा और रनवे खाली होने से अन्य विमानों की लैंडिंग आसान हो जाएगी। तो अब हवा में वेटिंग नहीं होगा, आसमान के ऊपर वेटिंग नहीं होगा और ये लेट लतीफ़ी जो होती है विमानों की वो दूर हो जाएगी। साथ ही साथ आपको बता दें कि ये जो वासुदेवपुर के का इलाका है एन एच फिफ्टी सेवन से जुड़ा हुआ रनवे, ये स्थायी टर्मिनल के लिए चिन्हित ज़मीन है, जहां पर अब इकतीस या चौंतीस एकड़ नहीं, अब यहां पर चौहत्तर एकड़ ज़मीन की बात हो रही है। और अब जिलाधिकारी से कहा गया है कि चौहत्तर एकड़ ज़मीन का इंतज़ाम कीजिए ताकि यहां पर ऐसा बनाया जा सके स्थायी टर्मिनल, जहां पर चार विमान नहीं आठ विमान यहां पर एप्रोन में रखा जा सके, तो यानी कि कंप्लीट डबल और बड़े बनेगा नया टर्मिनल भवन, बड़ा भवन बनेगा। चौहत्तर एकड़ ज़मीन की अधिग्रहण किया जाएगा अब, और एयरपोर्ट के विस्तार को लेकर ज़मीन अधिग्रहण की प्रक्रिया तेज़ हो गई है और एयरपोर्ट अथॉरिटी के अधिकारियों ने यहां पहुंचकर मुआयना किया था, ज़मीन को देखा था। जिलाधिकारी और भू अर्जन अधिकारी से उन्होंने विस्तृत चर्चा की थी और वासुदेवपुर में बाईपास के नज़दीक ज़मीन का मुआयना किया गया और डीएम डॉक्टर त्यागराजन एसएम ने शनिवार को विभागीय अधिकारियों के साथ बैठक भी की थी, तो मैराथन बैठक हुई थी और इसमें एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, भू अर्जन अधिकारी और संबंधित विभागों के अधिकारियों ने प्रस्तावित ज़मीन का निरीक्षण किया था। और इसमें आपको बता दें कि टोटल चौहत्तर एकड़ ज़मीन चिन्हित करने को कहा गया है, अधिकृत की जाएगी और उसके बाद यहाँ पर बड़ा टर्मिनल बनाने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। तो साफ हो चुका है कि अब आने वाले दिनों में ज़मीन अधिग्रहण की प्रक्रिया जल्द ही पूरी करके यहाँ पर निर्माण कार्य शुरू किया जाएगा। तो सबसे बड़ी चीज़ यही है कि दरभंगा एयरपोर्ट पर अब जो है लगातार यात्रियों की जो संख्या है या फिर बाकी विमानों विमानन कंपनियों के आने की बात है, वो स, उस समस्या को दूर करने के लिए जल्द ही यहाँ पर निर्माण कार्य शुरू होगा और मौजूदा व्यवस्था में एप्रोन तैयार होने से जो विमान आवाजाही हो रही है वो सुगम होगी। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे, आप देखते रहिए Darbhanga Rocks। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।